उनीस सुचोरियासी की सिख विरोधी दंगों को लेकर दिल्ली हाई कोड़ दौरा सुम्मार को कांग्रेस नेता और पूरु सांसत सज्जन कुमार को उम्र केट की सजा सुनाई दी गई उन्हें 31 दिसंबर तक सरिंडर करने के बारे में भी आधेश दिया गया है सज्जन कुमार को आपरादिक साजिश और दंगे भड़काने का कोड़ दौरा आपरादी पाया गया निचली अदालत ने 30 अप्रेल 2018 को उन्हें बरी कर दिया था अब सवाल इसी बात का है कि क्या सज्जन कुमार इस फैसले के खिलाब सुप्रिम कोर्ट में अपील करेंगे क्योंकि उन्हें फिलहाल तो जेल भेजा ही जा रहा है उलेखनी है कि हाई कोर्ट ने सज्जन के अलावा तीन अन्य दोश्यों केप्टन भागमल गिर्धारी लाल और कांग्रेस के पारशत बलवान खोखर की उम्रकेत की सज्जा को भी बरकरार रख दिया है बाकी जो दो दोश्यों थे पूरवधायक महंदर यादो और किशन खोखर की सज्जा तीन साल चे बड़ाखर दस साल कर दी गई है इधर सज्जन और जगदिश टाइटलर को मोत की सजा दिलाने तक उनकी जंग जारी रहेगी ऐसा कहना है अभी योजन के वकील एचेस फुलका और अकाली नेता मान जिंदर सिंग सिरसा का कुल मिलाकर इस पूरे प्रकरण के अंदर एक बात उलेखनी यह रही कि सज्जन को कवाह ने देख लिया था याने पिछले महीने पटियाला हाउस कोट में एक मामले की गवाह चाम कोर ने सज्जन को पहचान लिया था इधर आज कमलनाथ को लेकर वित्त मंतरी अरून जेटली ने भी एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने यह कहा है कि सिख दंगों में कमलनाथ का नाम भी आया था और कांग्रे साज उन्हें मुक्य मंतरी पत की शपत दिला रही है अब यह देखने वाली बात यह होगी कि इस पूरे मामले को लेकर कमलनाथ को पर और क्या आरूब भारती जनता पार्टी द्वारा लगाए जाते हैं लेकिन फिलहाल इस फैसले का अरून जेटली ने भी स्वागत किया है